एंटी करप्शन ब्यूरो कुर्क्षेतर की बड़ी कारवाई सामने आई है रिश्वत के मामले में पुलीस के दो करमचारी गिरफतार कर थानाची का कैंतरगत भागल चोकी के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और एसाई को दस हजार की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफतार किया गया है भागल चोकिन चर्ज बलविंदर सिंग वा हरपाल शर्मा रिश्वत लेते हुए गिरफतार हुए हैं इस संब्ध में प्राप्त जानकारी के अनसार लड़ाई जग्ड के केस में नाम निकलवाने की बदली में सत्तर हजार रुपए की रिश्वत की डिमान की थी साथ हजार पहली भी ये आरुपी ले चुके थे विजिलेंस की टीम ने मौके पर दस हजार रुपए लेते हुए इन्हें गिरफतार किया है अब इन आरुपियों को नियाले में पेश कर आगी की कारवाई की जाएगी इसी था कि हमारे पास कंप्राइंड आई कि मेरे खिलाब है थानाची का चोकी भागल के अंदर मुकदमा है 284 नंबर है जो हमारे पांच आज में खिलाब था जो हमारे दो आजमियों को सामिल तप्तिसके प्लिस बेल पे छोड़ी दियागा है और जो मेरे जो बाई है दो जिनके बारे में चोकी इंचार्ज बल्विंदर और एसाई हरपाल जो पहले आई हो था मेरे से उनको निकालने के बारे में पैसे भांग रहे हैं जिस से मन्द में मैंने उनको करीब आच पांच से दिन पहले मैंने उसको चोकी में जाकर के अपने साइज सहीद चोकी में ज कर देगी तो उसके बावजुद भी फिर मेरे से जो बार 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 डिमार्ड करता रहा है मैंने का वह इसको जल्दी निम्टा दे या मेरी मजर को निकाल दे तो उसने बार बार डिमार्ड करने जो कहा कि भई ठीक आप नुपर आया फेड़े बनवाला दोचर और दस और ले इसट दिया है तो बेजने पस्वामारा मुक्रत शज़ा इसारा था उसनने इसारा करते है जो मौक यह जाकर देखिया तो उसनों बहुद पैसे और आई-सस था प्र पदिए सिकाये करता मैं प्र भी नाम फपर न करोंगर तो उसमें तो हमने दे दिया तो उसको जाने जो सारे जिस तरह से पाणी गुलाबी रंग से हो गया तो और वह हमें रेड एंड मोकी से बरावंद कर लिए ऐसे वी तो उसके बाद इनको गिरपतार किया गिरपतार करके जो चल रहे हैं अपना कंटीनू से ले रहे हैं तो इनका बाद जिस तरह से अरश्ट करने बाद एंटी करप्शन ब्यूरो ने रिश्वत के मामने में पुलिस के दो करमचारी गिरफतार किये हैं थारा चीका के अंतरगत भागल चोखी के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और एसाई को दस हजार की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफतार किया गया है बैराल आरूप झाल